जय गुरु जी। खुद का मकान हर किसी का सपना होता है। आज हम इसके लिए कुछ शक्तिशाली उपाय बताने जा रहे हैं। इनको करने से आप जल्द ही अपने मकान बनाने का सपना पूरा कर सकते हैं। मंगल को मकान और भूमि का कारक और शनि को निर्माण का कारक माना जाता है। मंगल शनि की दशा अंतर्दशा में चतुर्थ और चतुर्दश से संबंध बनने पर व्यक्ति भूमि मकान की सफलता पाता है। आप करें ये उपाय और बन जाएगा आपका मकान। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम, जय हनुमान लिखें या अपने इष्ट का जयकारा लगाएँ। अगर घर जल्दी बनाना हो तो नीम की लकड़ी का एक छोटा सा घर सजा संवार कर करके उसको मंदिर में दान दीजिए या फिर किसी छोटी कन्या को खेलने के लिए उपहार में दीजिए और उस कन्या से आशीर्वाद लीजिए कि आपकी मनोकामना जल्दी पूर्ण हो जाए। कौवों को दूध से भीगी हुई रोटी और बछड़े वाली गाय को मसूर की दाल खिलाएँ। इससे पितर भी प्रसन्न होते हैं, मंगल भी शुभ होते हैं और वो आपकी मनोकामना पूर्ण करने में सहायता देते हैं और आर्थिक पक्ष भी मजबूत होता है। अगर जन्मपत्री में मंगल शनि की स्थिति ठीक ना हो तो मकान, भूमि आदि में बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसके लिए मंगलवार को लाल मसूर की दाल और शनिवार को काले माह उड़द की दाल मंदिर में दान करें या किसी गरीब को दान करें। मिट्टी का एक छोटा सा घर बना करके उसको सजा संवार कर अपने हाथ से उसको पेंट करके अपने घर में रखें और एक भोजपत्र लेकर के उस पर अपना नाम लिखें और उस पर अपनी मनोकामना लिखें और उस पत्र को मंदिर के, उस छोटे से मंदिर के अंदर रख दें और हर रविवार को उस मंदिर में एक दिया जलाएँ। दिया जलने के बाद उसमें फिर कपूर, थोड़ा सा कपूर जलाएँ और भगवान से प्रार्थना करें कि वो आपकी मकान बनाने की मनोकामना को शीघ्र शीघ्र पूरा करें, आपको आशीर्वाद दें। आप अपने घर पर भी चिड़िया आदि के लिए एक छोटा सा घर बनाएँ। आजकल तो बाजार में भी चिड़िया आदि के लिए एक छोटा से बने बनाए घर मिलते हैं, उनको अपने घर पर ला के रखें और उसमें उनके दाना पानी आदि के लिए इंतजाम करें। इससे आर्थिक पक्ष मजबूत होता है और भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होता है।
मंदिर आदि शुभ कार्यों के लिए, निर्माण के लिए आप कुछ ईंटें 11 ईंट से लेकर के 101 ईंट तक अपनी सामर्थ्य के अनुसार मंदिर में दान कर सकते हैं। किसी गरीब को भी घर बनाने के लिए ईंट आदि का दान कर सकते हैं। इससे प्रभु प्रसन्न होते हैं और आपकी खुद की मकान बनाने में जो परेशानियां होंगी, समस्याएं होंगी, वो भी खत्म हो जाएंगी। किसी पान के पत्ते पर दो लौंग रख करके किसी चलते पानी में अपने दोनों हाथों से जल प्रवाह करें और भगवान से प्रार्थना करें कि वो आपकी मनोकामना शीघ्र से शीघ्र पूरी करें। आज बस इतना ही। अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ आपके सामने प्रस्तुत होंगे। जय गुरु जी।